Hello and welcome to the class. आज की क्लास में हम करेंगे इस Morphology Of Flowering Plant के सेशन को आगे बढ़ाते हुए। होप सो आपके पास आपकी एनसीईआरटी बुक होगी। तो इस चैप्टर फाइव जो Morphology Of Flowering Plant है, इसमें हमने अब तक morphology of root, morphology of stem, leaves, flower, inflorescence, fruit and seed कर लिया है। आज जो हमारा पॉइंट ऑफ डिस्कशन होने वाला है वो रहने वाला है इनके इस Families को लेकर, यानी कि floral formula, floral diagram and उनके एग्जाम्पल्स एंड इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस को लेकर। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली नोटिफिकेशंस आपको सबसे पहले मिल सके। और हम अपने चैनल पर एनसीईआरटी को टारगेट करके पढ़ते हैं। चलिए अब डिस्कस करते हैं अपने इस टॉपिक को। तो ये है semi technical description of a typical flowering plant. Actually हम फ्लोरल फॉर्मूला और फ्लोरल डायग्राम हम क्या करते हैं कि हम इनके सिर्फ कुछ सिंबल्स यूज करके इनके सारी मीनिंगफुल सेंटेंस बनाते हैं। मतलब फ्लोरल फॉर्मूला में हम क्या करेंगे, जैसे कि मान लीजिए आपके पास, थोड़ा सा आपको समझना पड़ेगा कि जैसे कि मान लीजिए आपके पास फैमिली है फेबेसी। अब ध्यान से देखें, एक्चुअली होता क्या है कि प्लांट के केस में, जो ये प्लांट है, प्लांट के केस में अगर मान लीजिए कोई एक फैमिली है, ठीक है, और ये मान लीजिए फैमिली फेबेसी है, और इस पर्टिकुलर फैमिली से जो भी A B C D examples हैं, ये ए बी सी डी नाम का एग्जाम्पल इस फैमिली से बिलोंग करता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि इन चारों के, है ना, ध्यान से समझे, इन चारों के आपको दो चीज़ें डिस्कस करनी है। एक, इनका अगर देखें तो वेजिटेटिव कैरेक्टर, तो वेजिटेटिव कैरेक्टर इनका एक जैसा होता है, लेकिन थोड़े बहुत डिफरेंसेस हो सकते हैं इनके वेजिटेटिव कैरेक्टर में। लेकिन अगर हम इनका फ्लोरल कैरेक्टर डिस्कस करेंगे तो इनके फ्लोरल कैरेक्टर में इनके थोड़ी सी भी डिफरेंसेस आपको नजर नहीं आएगी। जैसे कि अगर हम ए को बोले कि अगर ये एक्टिनोमॉर्फिक है तो सारे बी सी डी भी एक्टिनोमॉर्फिक ही होंगे। अगर हम बोले कि ए यानी कि इस फैमिली का जो मेंबर है वो बाइसेक्सुअल होता है, तो ये सिर्फ ए के लिए लागू नहीं होता, ये सारे मेंबर के लिए लागू होता है। अगर हम कहें कि जो फैमिली है फेबेसी, इसके जो मेंबर्स हैं ये पांच सेपल्स वाले होते हैं, तो सबके लिए लागू होता है। कहने का मतलब ये हुआ कि किसी भी फैमिली में आप दो कैरेक्टरिस्टिक पढ़ते हैं। क्या एक कैरेक्टर पढ़ते हैं आप उनके लिए, यानी कि उनका फ्लोरल कैरेक्टर एंड एक वेजिटेटिव कैरेक्टर। जैसे कि एग्जाम्पल लेते हैं तो आपको अच्छे से चीज़ें समझ में आएंगी। जैसे कि आपके पास एग्जाम्पल है fabaceae family. fabaceae family को हम पी फैमिली भी कह सकते हैं। तो यहाँ पर क्या है कि ये जो फैमिली है, ठीक है, इस फैमिली का अगर आप पहले के अगर वेजिटेटिव कैरेक्टर की डिस्कस करें तो इसमें आपको ट्रीज भी मिल जाएंगे, लेकिन बहुत कम। श्रब्स भी मिलते हैं, हर्ब्स भी मिलते हैं, रूट्स मिलेंगे विथ रूट नॉड्यूल्स, ठीक है। अब देखिए, अब ऐसा तो नहीं है ना कि इस जो, अ, वेजिटेटिव कैरेक्टर में इनमें सिर्फ श्रब मिलेंगे, इनमें ट्रीज भी मिल सकते हैं, हर्ब्स भी है, श्रब्स भी है। अच्छा, अगर हम Stem की बात करें तो Stem इनका इरेक्ट भी हो सकता है, क्लाइंबर भी, यानी कि वीक Stem भी हो सकते हैं। तो एक पर्टिकुलर बिल्कुल रिजिड नहीं है।
लेकिन लीफ की बात करें तो लीफ इनका अल्टरनेट है, पिनेटली कंपाउंड हो सकता है या सिंपल भी हो सकता है। लीफ बेस जो है वो पल्विनेट है, यानी कि लीफ बेस सोलन होगा, स्टिपुलेट होगा यानी कि स्टिप्यूल प्रेजेंट होंगे। वेनेशन इनका रेटिकुलेट होता है क्योंकि ये सारे डाइकोट होते हैं। लेकिन अगर आप इसके वेजिटेटिव फीचर की देखें तो इसमें क्या है, इसमें बहुत सारे चेंजेस हैं। कहने का मतलब अगर इरेक्ट इनका Stem है तो क्लाइंबर भी मिल जाते हैं। अब जैसे पी है, अब पी तो क्लाइंबर के फॉर्म में, उसको तो एक सपोर्ट चाहिए अगर आप उसको बढ़ाना चाहते हैं तो, है ना। उसके बाद इसीलिए तो उसके पास टेंड्रिल होता है, इरेक्ट भी मिले आएंगे आपको, है ना। लेकिन अगर हम इसके वेजिटेटिव कैरेक्टर की बात करें तो अगर हम इसके वेजिटेटिव कैरेक्टर की बात करें, ये इसका वेजिटेटिव कैरेक्टर्स है, यानी कि फ्लोरल, सॉरी फ्लोरल कैरेक्टर। तो अगर हम फ्लोरल कैरेक्टर की बात करें तो जितने भी एग्जाम्पल्स आएंगे, जैसे इनका एग्जाम्पल देखिए, इनके एग्जाम्पल्स में जो भी आएंगे, पी है, बीन्स है, है ना। उसके बाद उसमें एग्जाम्पल्स में सबके जो इन्फ्लोरेसेंस होंगे वो रेसिमोज होंगे। जो फ्लावर होगा वो सबका बाइसेक्सुअल होगा, ऐसा नहीं होगा कि कोई एक का बाइसेक्सुअल है और किसी का है ना यूनिसेक्सुअल है, बाइसेक्सुअल भी होगा। बाइसेक्सुअल के लिए हम कौन सा रिप्रेजेंट करते हैं सिंबल, देखिए ये मेल का है और ये फीमेल का है, तो मेल फीमेल टुगेदर यानी कि बाइसेक्सुअल। ये किसका मतलब है, इसका मतलब है बाइसेक्सुअल। ये हम यूज करेंगे फ्लोरल फॉर्मूला में। जो कैलिक्स है, कैलिक्स के लिए हम क्या वर्ड यूज करते हैं, के। कैलिक्स कितने हैं, सेपल्स आर फाइव, तो हम पांच लिख देते हैं, ठीक है। गैमोसेपलस, गैमो का मतलब हुआ कि ये क्या है, आपस में ये फ्यूज्ड है, ठीक है, तो हम भी इनको क्या करेंगे, फ्यूज्ड कर देंगे। उसके बाद इम्ब्रिकेट एस्टिवेशन, इम्ब्रिकेट एस्टिवेशन आपको याद होगा कि इम्ब्रिकेट एस्टिवेशन कैसा होता था। तो इसमें एक देख पा रहे हैं आप, ये बड़ा वाला जो ये है, ये एक पेटल, ये कैसा होता था, ये होता था आपका, ये वैक्सिलरी एस्टिवेशन पेटल का है, लेकिन ये एम्ब्रिकेट एस्टिवेशन किसका है, कैलिक्स का। क्योंकि कैलिक्स में आपको क्या बोला गया है कि जो कैलिक्स है इम्ब्रिकेट में आपने पढ़ा था इरेगुलर, यानी कि कोई एक पर्टिकुलर पैटर्न नहीं है। इम्ब्रिकेट पैटर्न इसमें क्या था, एस्टिवेशन में क्या था, no particular pattern, no particular pattern, कोई पर्टिकुलर पैटर्न नहीं है। क्यों? क्योंकि जब हमने वेलवेट पढ़ा था तो वेलवेट में याद है margins can touch each other but they will not overlap each other, ये था वेलवेट। ट्विस्टेड में था one side I, one side in one side out, one side in one side out, कुछ ऐसे था, है ना। वैक्सिलरी तो ये हम देखेंगे वैक्सिलरी इनके पेटल्स का होता है, और इम्ब्रिकेट क्या था, कोई पर्टिकुलर फॉर्म नहीं है इनका। उसके बाद हमने देखा इनका कोरोला, कोरोला कितने हैं, यानी कि सी, सी कितना है, पांच है, ठीक है, पांच है। और पांचों कैसे हैं, ये पॉलीपेटलस है, पेप्लिनोशियस है, consisting of a posterior standard two lateral wings. देखिए इसमें क्या होता है, ये जो आप देख पा रहे हैं ये बड़ा सा ये है ना, ये इसको आप कहते हैं स्टैंडर्ड, ये स्टैंडर्ड इनका पेटल है, कितना है, एक है, ठीक।
उसके बाद ये दो है, ये आप देख पा रहे हैं, ये दो है, ठीक है। इन दोनों को आपने क्या बोला, इन दोनों को आपने बोला विंग। विंग कितने हैं, दो। उसके बाद आपने बोला ये छोटे वाले, ये अंदर वाले, ये कितने हैं, इनको अब बोलते हो बिल्कुल एंटीरियर, बिल्कुल अंदर वाले, है ना, स्मॉलेस्ट पेटल देख रहे हैं, two anterior one forming a keel, इसको आप कहते हैं कील। और ये कितने हैं, दो, ठीक है। अब अगर स्टैंडर्ड को मैं बनाऊं तो कुछ ऐसे, ये रहा आपका विंग और ये रहा कील। जो ये कील है ये आपस में फ्यूज्ड है, ठीक है। इसीलिए कैलिक्स को हम जब लिखना होगा फ्लोरल फॉर्मूला में तो देखिए यहाँ रिप्रेजेंटेशन कैसे दी गई है। सी को बताया गया है, सी की रिप्रेजेंटेशन कैसे दी गई है वो देखें। सी एक्चुअली है कितने, सी पाँच है, पाँच है, लेकिन क्या पांचों एक जैसे हैं? नहीं, ये अकेला एक है तो वन, ये विंग जो है वो दो है, ठीक है, प्लस टू, लेकिन किसी के साथ फ्यूज नहीं है, फ्री छोड़ देंगे। ये जो कील है ये दो है, लेकिन कील आपस में फ्यूज्ड है तो हम भी इसको ब्रैकेट में कर देंगे। देखिए इसकी रिप्रेजेंटेशन यहाँ देखिए, C one plus two plus two और ये टू ब्रैकेट में, ठीक। एंड्रोशियम, एंड्रोशियम कितना है इनका, टेन, टेन स्टैमिन्स होते हैं। डाइडेल्फस कंडीशन है, ठीक है। डाइडेल्फस कंडीशन का मतलब क्या हुआ, डाइडेल्फस कंडीशन का मतलब हुआ कि टेन स्टैमिन्स हैं, स्टैमिन कितने हैं इनके, टेन है, लेकिन दस दो बंडल बनाकर है, एक अकेला है और नौ क्या है, एक साथ फ्यूज्ड है। अगर आप इस फ्लोरल फॉर्मूला में देखेंगे तो यहाँ देखिए आपको एक स्टैमिन, मैं कलर आपके लिए ब्लैक कर देती हूँ यहाँ पर ताकि आपको अच्छे से दिख सके। एक स्टैमिन देखिए यहाँ पर दिखाया जा रहा है अकेला, एक ये है, दो तीन चार पाँच छः सात आठ और ये नौ, और ये नौ को देखिए आपस में फ्यूज्ड करके बनाया गया है, ये नौ इसी के लिए है, ठीक है। तो आई थिंक आपको बात समझ में आ गई होगी। गाइनोशियम जो होता है ओवरी है superior, superior ovary inferior ovary को आप फ्लोरल फॉर्मूला में लिख सकते हैं, लेकिन डायग्राम से आप रिप्रेजेंटेशन नहीं कर सकते, ठीक है। तो सुपीरियर ओवरी के लिए हम क्या करते हैं, जी के नीचे हम एक लाइन दे देते हैं, यानी कि जो ओवरी है वो सबसे ऊपर है। मोनोकार्पेलरी एक ही है, यूनिलॉकुलर तो आप देखिए एक ओवरी बनाकर इसके अंदर एक लॉक्यूल बना दिया गया है विथ मेनी ओव्यूल्स, है ना, स्टाइल एंड आपका सिंगल जो है, ठीक है। तो स्टाइल कितनी है, सिंगल है, इसके अंदर बहुत सारे ओव्यूल्स होंगे। ओवरी कितनी है, एक ही है। चैम्बर कितना है, एक ही है। अगर आप मटर को देखें, इसका एग्जाम्पल है मटर, ठीक है। तो अगर आप मटर को देखते हैं तो मटर में आपको क्या मिलेगा, मटर में अगर आप देखें तो उसके अंदर एक ही आपको ये ग्रीन कलर की एक पॉड मिलेगी, देखिए एक ग्रीन कलर की आपको पॉड दिखती है ना, पॉड ऐसे दिखता है, ये पूरा का पूरा एक ही लॉक्यूल है इसका, ठीक है। और इसके अंदर बहुत सारे आपको बीज देखते हैं, यानी कि बहुत सारे ओव्यूल्स हैं। तो सिंगल ओवरी है, सिंगल लॉक्यूल है, एक ही चैम्बर है।
और इसमें क्या है, मल्टीपल ओव्यूल्स। अब हम देखते हैं इनका रिप्रेजेंटेशन। देखिए फॉर्मूला जो लिखा हुआ है फ्लोरल फॉर्मूला, इसका मतलब क्या है, ये प्लस है यानी कि ये एक्टिनोमॉर्फिक है। ये दिख दिया हुआ है बाइसेक्सुअल के लिए, यानी कि ये बाइसेक्सुअल है। कैलिक्स कितने हैं, पांच, और ये फ्यूज्ड है, गैमो है ना, गैमोसेपलस। कोरोला को आपने देखा C one plus two plus two और ये टू ब्रैकेट में, इसका मतलब क्या है। एंड्रोशियम को आपने देखा कि ऐसे भी आप लिख सकते हैं वन प्लस नाइन और ये नाइन ब्रैकेट में। गाइनोशियम कितना है, जो गाइनोशियम है ये है सुपीरियर ओवरी और ये वन है, ठीक है। जब वन है तो फ्यूज्ड एंड फ्री का कोई मतलब नहीं बनता, ठीक। चलिए उसके बाद आ जाता है आपके पास इसका इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस। इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस किसी भी फैमिली की बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे कि इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस में बात करें तो इसके जो Families के जो मेंबर्स हैं बहुत सारे आप देखेंगे तो एज अ फूड आपको दिखेंगे, है ना, फूड की तरह। जैसे ग्राम हो गया, चना, अरहर, अरहर आपके पास यहाँ दिया हुआ है, अरहर है जो दाल की तरह हम यूज़ करते हैं। सेम भी है, मूंग है, आप देखें यहाँ पर मूंग दाल, सोयाबीन, यहाँ पर तो दाल की तरह नहीं, हम मूंग पूरा लेकर आए हैं, इसको आप दल देंगे यानी कि दोनों दाने अलग कर देंगे तो ये दाल बन जाएगा। सोयाबीन आप देखिए यहाँ पर सोयाबीन है, रिच सोर्स ऑफ प्रोटीन माना जाता है। एडिबल ऑयल जैसे कि सोयाबीन का ऑयल, इससे ऑयल भी निकालते हैं, तो ये है सोयाबीन ऑयल। ग्राउंडनट ऑयल, ये देखिए ये मूंगफली है और मूंगफली का तेल भी मिलता है जिसे आप ग्राउंडनट ऑयल कहते हैं। जो आपका डाई है, ये डाई की तरह यूज़ किया जाता है। डाई आप जानते हैं कलर इम्पार्ट करने के लिए। इंडिगोफेरा, ये आपके लिए इंडिगोफेरा का डाई है, इससे पाउडर मिल रहा है, ये इसको हम यूज़ करते हैं। और ये प्लांट है इसका, ये इसका इंडिगोफेरा का ये प्लांट है। कुछ इसके प्लांट ऐसे ही दिखते हैं। हम जानबूझकर ये प्लांट वगैरह इसलिए आपको दिखा रहे हैं कि बहुत बार ऐसा होता है कि हमने अपने गांव में या कहीं रास्ते में ऐसा देखा हुआ होता है, बट हमें ये नहीं पता होता है कि हम उसी के बारे में बात कर रहे हैं, है ना। डायग्राम और हमें आ, कुछ एग्जाम्पल सुन के ऐसे लगता है जैसे कुछ नया हो, है ना, कुछ अलग सा हो। बट आप देखेंगे कि बहुत सारी चीज़ें तो अपने घर में, अपने गाँव में, है ना, कहीं रास्ते में आपने ज़रूर देखा होगा। तो ये हो गई इसकी इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस। उसके बाद कुछ और भी इसके इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस में है, जैसे कि अगर आप बात करें यहाँ पर इसके, तो जैसे कि इसमें इंडिगोफेरा डाई के बाद इसमें फाइबर की तरह हम यूज़ करते हैं सन हेम्प। फॉडर की तरह, मतलब फॉडर का मतलब होता है जानवरों के लिए चारा, ठीक है। तो सेसबैनिया एंड ट्राइफोलियम, आप सन हेम्प देखना चाहेंगे तो ये रहा आपके पास सन हेम्प। सन हेम्प आप एज ए फाइबर आप यूज़ कर रहे हैं, है ना, फाइबर के लिए यूज़ कर रहे हैं। Sesbania and trifolium as a fodder आप यूज़ कर रहे हैं, यानी कि जानवरों के लिए एज ए चारा के लिए आप यूज़ कर रहे हैं, ये जानवर चारा की तरह खाते हैं। जो ये ल्यूपिन है, ये देख पा रहे हैं आप, ये ल्यूपिन का फ्लावर है, ऑर्नामेंटल है। स्वीट पी, स्वीट पी और गार्डन पी में आप कंफ्यूज नहीं करेंगे। स्वीट पी जो होता है उसका साइंटिफिक नेम है लथाइरस ओडोरेटस, लेथाइरस ओडोरेटस, ओडोरेटस, ठीक है। जबकि जो अब स्वीट पी होता है ये लथाइरस ओडोरेटस है, जो मटर जो हम खाते हैं वो है पाइजम सटाइवम, तो दोनों अलग चीज़ है, कॉमन नेम है इनका, ठीक है। तो आप यहाँ देखिए ये ल्यूपिन है एज अ ऑर्नामेंटल प्लांट, या आप देखिए मेडिसिनल प्लांट की तरह ये जो मुलाठी गले के लिए आपने बहुत बार देखा होगा, घर में देखा होगा, मुलाठी का ये काढ़ा बनता है, है ना, जिसे हम गले से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम होती है उसमें यूज़ करते हैं। तो ये देखिए सन हेम्प फॉडर के लिए सस्बानिया एंड ट्राइफोलियम, ऑर्नामेंटल प्लांट में जो आपका ल्यूपिन है, स्वीट पी है एंड मेडिसिन के लिए मुलाठी। ये हो गया, ये सारे के सारे हो गए आपके फेबेसी फैमिली से। तो अगर बोला जाए कि फेबेसी फैमिली से क्या इंपॉर्टेंट है, ठीक है, तो फेबेसी फैमिली जब आप पढ़ेंगे तो एक तो इसका वेजिटेटिव कैरेक्टर तो जनरली नहीं पूछता, आपको इसका फ्लोरल कैरेक्टर पता होना चाहिए। खास करके फ्लोरल कैरेक्टर में इसका ये जो विंग वाले हैं ना, ये इनका स्टैंडर्ड विंग एंड कील और इनका एंड्रोशियम कि इनका डाइडेल्फस कंडीशन होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, ठीक। उसके बाद आप देखिए इसकी इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस में एज अ फूड, ठीक है, उसके बाद edible oils, as a dye, medicinal की तरह, ऑर्नामेंटल प्लांट की तरह, फॉडर की तरह, फाइबर की तरह, ये हो गए इनके importance. Floral formula I think आपको रिलेट करना आ गया होगा, अगर नहीं आया होगा तो आप चैट बॉक्स में ज़रूर बता दें, ठीक है। देखिए जैसे कि इसमें आप देखेंगे कि कैलिक्स हमने क्या बोला था, कैलिक्स हमने बोला था पांच और ये पांचों फ्यूज्ड है। तो ये देखिए बाहर ये क्या बनाया गया है, कैलिक्स बनाया गया, देख पा रहे हैं। और ये कैलिक्स को आपस में देखिए सेपरेशन नहीं, एक लाइन बना दी गई है। या आप ऐसे भी लाइन बना सकते हैं, आप ऐसे भी कर सकते हैं, इसका मतलब कैलिक्स आपस में फ्यूज्ड है। कोरोला थे, कोरोला कितने थे, आपने बोला कि कोरोला पांच है, एक अलग है, तो ये देखिए अलग वाला जो मैं बता रही हूँ स्टैंडर्ड, ये स्टैंडर्ड है, ठीक। उसके बाद आपने बोला टू, तो ये टू ये वाले हैं, देख पा रहे हैं आप, ये टू ये वाले हैं। फिर आपको मैंने बोला कि दो कील है और ये दोनों आपस में फ्यूज्ड है, तो ये देखिए ये एक और ये दो और ये आपस में क्या है, ये फ्यूज्ड है, ये कील को बता रहा है। उसके बाद आपको बताया गया एंड्रोशियम कितने हैं, टेन है, लेकिन ये वन प्लस नाइन और ये नाइन बंडल में है क्योंकि डाइडेल्फस कंडीशन है। ये अकेला, ये एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, और ये नौ क्या है, लाइंस, यानी कि ये हाथ बांध कर बैठे हुए हैं, ये नौ क्या है, बंडल्स है, तो ये डाइडेल्फस कंडीशन है। उसके बाद आपने गाइनोशियम बोला कि गाइनोशियम सुपीरियर ओवरी है, सुपीरियर ओवरी को आप नहीं बता सकते फ्लोरल आपके डायग्राम में, फ्लोरल फॉर्मूला में आप रिप्रेजेंट कर सकते हैं, और एक ही है, है ना, तो एक ही है, ठीक, लॉक्यूल एक ही है इसका, लेकिन मल्टीपल ओव्यूल्स है, तो ये इसके फीचर्स हैं। अगर हम कट करेंगे तो ये सिर्फ एक ही डायरेक्शन से क्या होगा, ये सिर्फ एक ही ऐसा डायरेक्शन है जिसमें ये दो L H S and L H S equal part में डिवाइड हो सके, इसके अलावा कोई इसका प्लेन ऑफ डिवीजन नहीं है। ऐसे को हम बोलते हैं इस बाइलेटरल सिमेट्री, है ना। तो बाइलेटरल सिमेट्री के लिए हम क्या वर्ड यूज करते हैं इसके लिए, इसके लिए हम यूज करते हैं जाइगोमॉर्फिक, है ना, ऐसा बोलते हैं ना जाइगोमॉर्फिक। इतनी बात समझ में आ गई, इसको हम क्या बोलते हैं, जाइगोमॉर्फिक। अब देखिए आप यहाँ पर फ्लोरल कैरेक्टर आपने देख लिया, यहाँ पर वेजिटेटिव कैरेक्टर देखा, इसके बाद इसके आपने यहाँ पर फ्लोरल फॉर्मूला देखा, ठीक है। नाउ यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो एक चीज़ यहाँ पर गलत दी हुई है, है ना, आपके एनसीईआरटी बुक में इसको आप करेक्ट कर लीजिएगा। ये जो दिया हुआ है ये प्लस दिया हुआ है, प्लस नहीं होगा बल्कि ये ऐसा होगा, परसेंट का साइन होगा। इसे आप एनसीईआरटी में करेक्शन कर लीजिएगा, ठीक है। आई थिंक ये आपकी मिस्टेक है, ठीक है, तो ये आप एनसीईआरटी में करेक्ट कर लेंगे। यहाँ पर परसेंट का साइन होगा क्योंकि ये जाइगोमॉर्फिक होता है। फेबेसी फैमिली यानी पी फ्लावर का जो फैमिली में जो मेंबर्स होते हैं वो रेडियल सिमेट्री नहीं होते, वो बाइलेटरल सिमेट्री के होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप करेक्शन अपने एनसीईआरटी बुक में कर लीजिएगा, यहाँ परसेंट का साइन दीजिएगा। अब बात हमने यहाँ इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस की भी कर ली, फिर हम चलते हैं नेक्स्ट फैमिली पर। नेक्स्ट फैमिली कौन सी है? सोलेनेसी फैमिली। इस सोलेनेसी फैमिली को हम पोटैटो फैमिली के नाम से भी जानते हैं। क्यों? क्योंकि पोटैटो इसमें आता है और आलू तो भाई सब्जियों का राजा है, किसी के साथ भी डाल दो बेचारा फिट बैठ जाता है। अब इसके वेजिटेटिव कैरेक्टर की अगर आप बात करेंगे तो प्लांट कैसे होंगे? Mostly herb, shrubs and small trees. Trees के बहुत बड़े नहीं होंगे। Stem जो होते हैं हर्बेसियस है, रेयरली वुडी होंगे। Aerial, erect, cylindrical, branch, solid और होलो। हेयरी भी हो सकते हैं जिसको आप ग्लैब्रस बोलते हो। अंडरग्राउंड Stem भी हो सकता है जैसे कि पोटैटो, सोलानम ट्यूबरोसम इसका साइंटिफिक नेम है। तो पोटैटो मॉडिफिकेशन ऑफ Stem है। जो लीव्स होंगे इसके वो अल्टरनेट होते हैं, सिंपल होंगे, रेयरली पिनेट कंपाउंड होते हैं, एक्स स्टिपुलेट मतलब कि स्टिपुलेट नहीं होता इनके पास। और वेनेशन कैसा होगा? रेटिकुलेट, क्योंकि डाइकॉट होते हैं। अब आते हैं इनके फ्लोरल कैरेक्टर पर, ठीक है। तो फ्लोरल कैरेक्टर कैसा होगा इनका, ये देखिए। अगर हम इनके फ्लोरल कैरेक्टर की बात करें, ठीक, तो इसमें जो फूल होंगे, ठीक है, वो सॉलिटरी मतलब अकेले खिलते हैं, जैसे आप देख पा रहे हैं अकेले अकेले हैं, है ना। एक्सिलरी होंगे, एक्साइल पोजीशन पर खिलेंगे। अब एक्साइल पोजीशन क्या होता है, जैसे मान लीजिए ये मेन Stem है, ठीक है, और ये लीफ यहाँ से है, तो एक्साइल पोजीशन क्या हुआ यहाँ पर? एक्साइल पोजीशन हुआ ये पोजीशन, ये देख पा रहे हैं, ये ये एक्साइल पोजीशन हुआ, यानी कि इसके और इसके बीच में ये जो है ना, इसके ये है एक्साइल पोजीशन, एक्साइल, ठीक। और cymose as in Solanum. Flower जो होगा इसका बाइसेक्सुअल है। बाइसेक्सुअल के लिए देखिए सिंबल कौन सी यूज की गई है, बाइसेक्सुअल के लिए क्या है, बाइसेक्सुअल के लिए बोथ द सेक्स ऑर्गन एक साथ, ठीक है। एक्टिनोमॉर्फिक ये सही लिखा है, इसकी रिप्रेजेंटेशन बिल्कुल सही है, प्लस विद इन द सर्कल। जो सेपल्स होंगे वो पांच है, यूनाइटेड है, परसिस्टेंट है एंड वेलवेट एस्टिवेशन है। परसिस्टेंट का मतलब आपको पता है, परसिस्टेंट कैलिक्स का मतलब ये होता है कि इसके कैलिक्स इसके साथ थ्रू आउट लाइफ रहते हैं। जैसे कि आप यहाँ देखें, अगर आप इस मिर्ची में देखें, जैसे इसका एक एग्जाम्पल है, जैसे ये मिर्ची मिर्ची में देखें तो आप ये देख पा रहे हैं ये ग्रीन ग्रीन जो होता है इसकी मिर्ची में, ये क्या है, ये सेपल है। चलिए आपको बैंगन राजा के दिखाती हूँ। ये बैंगन में देखिए, ये जो ग्रीन स्ट्रक्चर आप देख पा रहे हैं, ये ये ग्रीन देख स्ट्रक्चर देख पा रहे हैं, ये इसका सेपल है, अब ऐसा तो नहीं है ना इसका सेपल झड़ गया, इसके सेपल इसके साथ है। टमाटर में देखिए जो ग्रीन देख पा रहे हैं, ये इसका सेपल है। मिर्ची में ये इसका सेपल है, तो इसके सेपल इसके साथ रहते हैं। ऐसे को हम बोलते हैं परसिस्टेंट, मतलब सेपल इज रिमेनिंग, सेपल उसके साथ है। एस्टिवेशन वेलवेट एस्टिवेशन है। कोरोला पांच होंगे, यूनाइटेड होंगे, वेलवेट एस्टिवेशन होगा। एंड्रोशियम स्टैमिन पांच होंगे। ईपीपेटलस कहने का मतलब कि जो एंड्रोशियम है पेटल के साथ यानी कि कोरोला के साथ फ्यूज्ड होगा। इसको ऐसे रिप्रेजेंट करेंगे। देखिए यहाँ पर दिखाया गया ना ए को सी के साथ। गाइनोशियम कितने हैं? बाइकार्पेलरी, यानी कि जी कितना है? दो। दोनों सिनकार्पस यानी कि फ्यूज्ड, ठीक है। ओवरी सुपीरियर है, बाइलॉकुलर है, दो लॉक्यूल्स हैं। Placenta swollen with many ovules. तो हम ऐसे को क्या करते हैं, हम ओवरी के लिए ऐसे दिखा देते हैं और बीच में हम इसको सेपरेशन दिखाकर इसको मोटा कर देते हैं, प्लेसेंटा सोलन कर देते हैं। और ये एक ओवरी को रिप्रेजेंट कर रहा है, ये नेक्स्ट, और इसमें हम बहुत सारे ऐसे सीड्स लगा देते हैं, ठीक है। टमाटर को भी आप कट करते हैं ऐसे ही नजर आता है, बैंगन को भी कट करेंगे ऐसे ही नजर आएगा, चिली को भी कट करेंगे ऐसे ही नजर आएगा। बीच में एक प्लेसेंटा होती है जिसको, जिसके ऊपर ओव्यूल्स लगे होते हैं, ठीक है। मेनी ओव्यूल्स। फ्रूट्स जो होगा इसके बेरी या कैप्सूल बोलते हैं, सीड्स तो मेनी होंगे और ये सारे के सारे एंडोस्पर्मिक होंगे। चलिए आपको एक एग्जाम्पल दिखाते हैं और ये फ्लोरल फॉर्मूला के साथ ना आपको फ्लोरल डायग्राम रिलेट करना देखते हैं। देखिए आप इस फ्लावर को देखेंगे तो आपको दिखेगा क्या कि ये एक्टिनोमॉर्फिक है, मतलब किसी भी डायरेक्शन से आप इसको टू इक्वल हाफ में काट सकते हैं। जैसे पिज्जा को कट करते हैं ना, उसकी सिमेट्री कैसी हो गई, रेडियल। अच्छा, पहली चीज़। दूसरी की बात करते हैं अगर हम, तो आप इसको देखिए बाइसेक्सुअल है, दोनों एंड्रोशियम एंड गाइनोशियम दोनों है। कैलिक्स कितने हैं, पांच। ये देखिए ये कैलिक्स दिखाया गया, देख पा रहे हैं आप, ये ये पांच है और पांचों कैलिक्स आपस में क्या है, फ्यूज्ड है। ये ये लाइन बता रही है कि फ्यूज्ड है, ठीक। कोरोला कितने हैं, फाइव है। फाइव देखिए ये पांच कोरोला, एक दो तीन चार और ये पांच, पांच आपस में भी फ्यूज्ड है, देख पा रहे हैं आप, ये पांचों आपस में भी फ्यूज्ड है। इसके अलावा जो एंड्रोशियम है वो कितना है, एंड्रोशियम भी पांच है और पांच आपस में, पांच क्या है, पांच आप देखिए, पांच ये जो है ना, ये पांच ये फ्यूज्ड है, देख पा रहे हैं आप किसके साथ, देखिए ये पेटल के साथ फ्यूज्ड है, तो ये, ये लाइन इसे बता रही है कि पेटल के साथ ये फ्यूज्ड हो गए, ठीक है। गाइनोशियम कितने हैं, दो, तो ये दो दिखाया गया है, एक इधर और एक इधर, बीच में सोलन प्लेसेंटा है जिसके साथ बहुत सारे ओव्यूल्स लगे हुए हैं। चलिए अब आई थिंक ये बात आपको समझ में आ गई होगी। चलते हैं इसकी इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस की तरफ। इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस में अगर आप देखें तो सोर्स ऑफ फूड भी है, जैसे कि आप देखें टमाटो, ब्रिंजल, टमाटर, बैंगन, आलू, है ना। तो ये क्या है, स्पाइसेस की तरह आप चिल्ली को यूज़ करते हैं, है ना, मिर्ची को आप स्पाइसेस के लिए तो यूज़ करते हैं। मेडिसिन के लिए बेलाडोना एंड अश्वगंधा। बेलाडोना आप जानते हैं बेलाडोना क्या है? बेलाडोना पक्का मुझे उम्मीद है आप ऐसे नाम तो याद करते करते थक गए होंगे, है ना, कि बेलाडोना क्या है। आपको बेलाडोना दिखाते हैं कि बेलाडोना क्या है। देखिए अब आश्चर्य लगा ना आपको बेलाडोना देखकर, अपने गांव में देखा होगा, और मैंने इसको गांव में सुना है, इसको भटकुआ के नाम से जानते हैं बेलाडोना। और इसको बहुत कोई बहुत खास अहमियत इसको नहीं दी जाती, ऐसी झाड़ियों में फला रहता है। और इसका देखिए इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस कितना ज़्यादा है। आप इसको पढ़ेंगे ना जब आप थक जाएंगे इसके इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस, इसकी मेडिसिनल इंपॉर्टेंस को पढ़ते पढ़ते, जो बेलाडोना है, ठीक है। उसके बाद आता है अश्वगंधा। बेलाडोना से पता है आपको, एक आपने देखा होगा कभी कि जब आई आपने चेकअप करवाया होगा तो डॉक्टर हमारे आंखों में क्या करते हैं, एक ड्रॉप डालते हैं और उसके बाद हमें कहते हैं कि आप अपने आंखों को दस पंद्रह मिनट तक बंद रखें, खोले नहीं, ठीक है। और उस टाइम अगर आप खोल के देखेंगे ना, आपको बिल्कुल आपका विजन बिल्कुल ब्लर हो जाता है, ठीक है, क्योंकि वो प्यूपिल को क्या करता है, डायलेट कर देता है। उसके बाद वो अच्छे से आपका आइस चेकअप कर सकते हैं। तो वो जो लिक्विड डाली जाती है, वो जो ऑब्टेन किया जाता है एट्रोपिन, वो बेलाडोना से ही ऑब्टेन किया जाता है, ठीक है। चलिए अब चलते हैं अश्वगंधा। अश्वगंधा के भी मेडिसिनल यूज़ आप बहुत अच्छे से जानते होंगे। ये रहा इसकी, इस तरह से आप देखें ऐसा पाउडर बनाया जाता है और मेडिसिनल यूज़ ये किया जाता है। बहुत सारे यूजेज में है। एक यूज़ तो आप जानते ही होंगे हेल्थ से रिलेटेड, एक तो आपका ओबिसिटी में तो बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है, मेंटल से रिलेटेड भी यूज़ की जाती है, उनकी दवाइयों में भी होता है। उसके बाद बात करते हैं हम टोबैको। टोबैको तो जानते ही हैं, ये देखिए आप, आपके पास है टोबैको, यानी कि आप इसे क्या कहते हैं, तंबाकू, है ना। ये रहा पेटूनिया, ये एज ऑर्नामेंटल प्लांट ग्रो किया जाता है, आपने देखा होगा पेटूनिया, है ना, बहुत मामूली सा पौधा है। अब बात करते हैं next, that is the Liliaceae family. Liliaceae family में के जो मेंबर्स होते हैं उनको लिली फैमिली बोलते हैं, है ना। वेजिटेटिव कैरेक्टर्स इनका पेरेनियल हर्ब्स होते हैं, यानी कि हर्ब्स हैं, ठीक है, और ये पेरेनियल है, ऐसा नहीं कि इनकी प्लांट को आप एक बार लगा दें फिर उनको कट करके हटाना पड़ेगा तब दूसरे ईयर फिर लगाना पड़ेगा, ऐसा नहीं है। एक बार आपने लगा दिया फिर सीजन बाय सीजन उसमें फ्लावरिंग आती रहेगी। इनके अंडरग्राउंड में बल्ब होता है और यही बल्ब को अगर आप अपने गमले में लाना चाहती है, बल्ब लाकर अपने लगा सकते हैं। बल्ब है, कॉम है या राइजोम्स है। जो लीव्स होगा मेनली बेसल होते हैं, अल्टरनेट होंगे, लीनियर होंगे, एक स्टिपुलेट क्योंकि स्टिपुल नहीं होगा, विद पैरेलल वेनेशन क्योंकि ये मोनोकॉट होते हैं, ठीक है, मोनोकॉट होते हैं। उसके बाद अगर हम इनके फ्लोरल कैरेक्टर की बात करें तो फ्लोरल कैरेक्टर में फ्लावर अगर है तो सॉलिटरी यानी अकेले खिलेंगे, अगर है गुच्छे में यानी कि इन्फ्लोरेसेंस तो साइमोज होगा, ठीक है। उसके बाद बात करते हैं बाइसेक्सुअल है, एक्टिनोमॉर्फिक है। बाइसेक्सुअल एक्टिनोमॉर्फिक मतलब रेडियल सिमेट्री, ठीक है, actinomorphic plus within the circle. उसके बाद बात करें पेरियंथ, क्योंकि इसमें क्या होता है, इसमें सेपल्स नहीं होते, पेटल्स नहीं होते। इनमें क्या होगा, सेपल और पेटल दोनों एक साथ फ्यूज्ड कंडीशन में मिलते हैं, दे आर नॉट डिस्टिंक्ट. तो अब इस फ्यूज स्टेट को हम बोलते हैं टेपल, ना पेटल ना सेपल बल्कि टेपल। तो एक को बोला टेपल और एक साथ बहुत सारे टेपल्स को हम एक साथ क्या बोलेंगे, whorls of tepal is called as perianth. तो यहाँ पर पेरियंथ आपको मिलेगा, ठीक है। पेरियंथ को आपने रिप्रेजेंट किया था पी से।
यानी कि टेपल कितने हैं, थ्री प्लस थ्री, ठीक। अच्छा, इसको हम फ्लोरल फॉर्मूला में देखते हैं, ठीक है। अब ये देखिए, ये आपका प्लस विद इन द सर्कल मतलब ये एक्टिनोमॉर्फिक, ठीक है। बाइसेक्सुअल पेरियन देखिए, पेरियन कितने हैं इसके पास। अब आप देखिए इसके पास आप सेपल और पैड कोरोला अलग अलग नहीं बना रहे हैं ना, उनको आप क्या किया है, आपने पेरियंथ बनाए यानी टेपल्स बनाए। ये एक टेपल एक जैसा, ये दूसरा भी उसी के जैसा, और ये तीसरा भी उसी के जैसा, यानी कि पी ये तीन एक जैसे प्लस। ये देखिए, ये बाहर वाले मैं कलर भी चेंज कर देती हूँ आपके लिए ताकि आप आइडेंटिफाई इजीली कर पाए। ये देखिए, ये अलग जैसा है, ये अलग है और ये अलग है, तो ये प्लस थ्री है ना, इसलिए हमने पेरियन थ्री प्लस थ्री बोला, ठीक। एंड्रोशियम कितने हैं, थ्री प्लस थ्री है, यानी कि एंड्रोशियम भी देखिए इसके नज़दीक ये है, इसके नज़दीक ये है, इसके नज़दीक ये है, और ये इसलिए हमने बोला इसको भी थ्री प्लस थ्री। गाइनोशियम कितने हैं आप देखिए, एक दो और तीन, तो गाइनोशियम कितने हैं, ट्राई कार्पेलरी, आपस में फ्यूज्ड है और ओवरी सुपीरियर है, ठीक है। तो आई थिंक ये फ्लोरल फॉर्मूला के साथ आप इसको रिलेट कर पाएंगे, ठीक है। चलते हैं अब इसको इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस को देखने। इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस की अगर हम बात करें लिलियसी फैमिली की, तो ये बहुत ज़्यादातर ये सजावट के लिए ही ग्रो किए जाते हैं ज़्यादातर। जैसे कि आप देखिए ट्यूलिप, ये आपके पास है ट्यूलिप फ्लावर्स। ग्लोरियोसा, ये है ग्लोरियोसा। सोर्स ऑफ मेडिसिन भी है, जैसे कि एलो, एलो कुछ और नहीं बल्कि आपका एलोवेरा है, तो एलोवेरा से एलोवेरा जेल निकालते हैं। आई थिंक आपके घर में ज़रूर होगा, ये तो कॉमन प्लांट है, घर घर में हम रखते हैं। वेजिटेबल की तरह हम यूज़ करते हैं एस्परेगस, ये है एस्परेगस, जनरली आपने बहुत सारे सूप में देखा होगा। एंड कॉल्चिसिन जो होता है ये कॉल्चिकम ऑटोमेनिल है, ये प्लांट है जिससे कि कॉल्चिसिन ऑब्टेन किया जाता है, है ना। यहाँ पर आपके पास है, आपने पढ़ा होगा माइट, है ना, कि कॉल्चिसिन का यूज सेल डिवीजन में, तो ये रहा आपके पास कॉल्चिसिन। तो आई थिंक ये पार्ट आपको समझ में आ गई होगी। फ्लोरल ये Families हैं। और अब हम एनसीईआरटी में अगर हम देखें तो हमने पूरे fabaceae family, Solanaceae family and Liliaceae family को पूरा कवर अप कर लिया है, उसके इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस, फ्लोरल कैरेक्टर, सारे पॉइंट्स को लेते हुए। अगर आपको इसमें से किसी भी पॉइंट पर कोई भी दिक्कत होती है, आप अपने कमेंट सेक्शन का यूज़ करें और वहाँ पर अपने क्वेश्चन पुट कर दें। डेफिनेटली उसको नेक्स्ट वीडियो में उसका आंसर देकर ही वीडियो कंटिन्यू किया जाएगा। होप सो ये क्लासेस आपको अच्छी लगती हैं। इन क्लासेस में हम सिर्फ और सिर्फ एनसीईआरटी को टारगेट करते हैं, क्यों-, क्योंकि एनसीईआरटी के अंदर जो इन्फॉर्मेशन है, बहुत सारा इन्फॉर्मेशन बहुत कम जगह में है, तो बहुत कंसंट्रेटेड सा लगता है। उसी को हमारी कोशिश है कि उसको डाइल्यूट करके दिया जाए ताकि आपको इसको पढ़ने और समझने में बहुत आसानी हो। मिलते हैं अपने नेक्स्ट क्लास में, तब तक take care and bye bye.